आज हम क्योशन नमबर 3 को देखने वाले है exercise 7.7 में सारे सवाल सेम है formula जो भी change होगा मैं आपको बताते रहूँगा बट सवाल बड़े easy easy है आपको complete ncrt solution हमारे चैनल पर जरूर मिलना रहा है x square प्लस में 4x plus 6 देखो सबसे पहले स्क्वाइर्स में convert करना पड़ेगा और मैंने आपको बहुत अच्छे से previous exercise में सिखाया है कैसे square बना जाता है x square सेम आएगा 4x सेम आएगा अब जो x का coefficient है उसका आधा कर दो और उसी का square add गर दो और माइनस कर दो जैसे 4x का coefficient है तो 4 का आधा क्या होता है दो यानि कि 2 का square add कर दो और 2 का square माइनस कर दो प्लस में हमारे पास 6 चलता रहेंगा उससे फाइदा क्या होगा देखे उससे फाइदा ही होगा कि यह हमारा एक square बन जाओगा किसका square बनेगा x plus 2 का whole square और माइनस में मेरे पास किता आजाएगा देखो 6 है और माइनस का 6 नहीं कि प्लस का 2 प्लस का 2 आजाएगा tx अब इसको में convert कर सकता है क्या x plus 2 का whole square प्लस under root 2 का square tx अगर आप इसको compare करो तो आप एक general formula से compare कर सकते हो under root में x square प्लस a square और ये formula मेरे पास होता है note कर लीजेगा formula बहुत प्यार से क्या formula होता है पहला तो same रहेगा x बटे 2 सब formula में same रहेगा आगे हमारा क्या change आजाएगा a square बटे 2 प्लस में under root x square प्लस a square प्लस में ये formula हम use कर देंगे अब देखो यहाँ पर ये x है और ये a है हमारा रख दीजे substitute एक तो आ जाएगा x बटे 2 divided by 2 x square प्लस a square अब भाई मैं x square क्या है x plus 2 का square plus under root 2 का square plus में a square प्लस बटे 2 यानकि 2 बटे 2 load x प्लस में यानकि ये मेरा x है और मेरे पास आएगा x plus 2 का whole square plus under root 2 का whole square plus में c ये मेरे पास answer हो जाएगा अब कई जिगर पर क्या मिलेगा अगर mcq सवाल आएगा तो आपको ये नहीं मिलेगा under root में यही दिखाई देगा बट दोनों एक ही बात है हमने इसी को solve करके हमने क्या बनाया हुआ है ये बनाया हुआ है तो घबराएगा नहीं कि ये सवाल हमारा ऐसा दिख रहा है या ऐसा दिख रहा है ये वाला दिखेगा maximum यही दिखेगा यही हमारा answer होगा तो आप under root में यह लिख सकते हैं x square plus 4 x plus 6 उमीद करूंगा ये सवाल आपको बहुत अच्छे समझ में होगा शेयर सभी से करती सेगा square बनाना ये second formula यूज किया है हमने question number 3 में और 4 में भी हम सेम यही formula यूज करने वाले हैं तो जो next video है कि question number 4 के लिए अच्छे से वहां से समझेंगे कैसे हम सवाल करेंगे लाइक जरूर करके जाने चैनल के लाइनों सब्सक्राइब जरूर करें जायकि